नमस्कार मैं हूँ रमे शांडा आप देख रहे हैं पंजाब के सी टीवी और समय हो चला है ट्राइ सीटी अपडेट का सबसे पहले खास कब हरेना पुलीस भरती फर्जी वाड़े में 84 लोगों के खिलाफ एक और एफाई आर दर्च पंजाब विश्विदाले की परफैसर सुमन मोर को परेवणक शेतर में उलेखनिया योगदान के लिए मिला राश्ट्य पुरुसकार शुकरवार से सरकारी दफ्तरों वा बैंकों में सौ पतिशात कारिमों की अनुमती रेश्टरिनेट और कलब खुले रहेंगे रात बारा बज़े तक और अब खर बें विस्तार से हर्याना पुलिस में कौंस्टेबल भरती के मामले में पंचकुला पुलिस ने 84 और लोगों के खिलाफ एक नई F.I.R. दर्च की है आपको बता दें कि इस मामले में अब तक करीब 30 लोगों की गिफतारी हो चुकी है जो कि किसी दूसरे की परिक्षा देने आए हुए थे इस मामले में जाच कर रही S.I.T. टीम को हर्याना करमचारी चैन ओगद्वारा 84 और लोगों की लिश्ट दी गई थी जिन्होंने की दूसरे के नाव परिक्षा दी थी इसी के अधार पर S.I.T. ने नई F.I.R. दर्च की है इस मामले में बहुत जल्ड बड़ी गिफतारी होने की संभावना है हर्याना पुलिस कॉंस्टेवल भरती मामले में पंचकुला पुलिस ने 84 लोगों के खिलाफ एक और F.I.R. दर्च की है आपको बता दी कि हर्याना पुलिस कॉंस्टेवल भरती मामले में अभी तक 30 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है पंचकुला के ACP विजे नेरा ने बताया कि हर्याना करमचरी चायन आयोगद्वारा दी गई 84 लोगों की लिस्ट को लेकर पंचकुला पुलिस ने एक और F.I.R. दर्च की है उन्होंने बताया कि इस लिस्ट को लेकर पुलिस लगाता जाँच परताल कर रही है उन्होंने ये भी बताया कि हर्याना पुलिस को स्टेवल भरती मामले में पहले से दर्च F.I.R. में हिसार जेल से प्रोडक्शन वारंट पर लाएगे आरोपी रामफल से पूछताच में कई खुलासी हुए है उन्होंने बताया कि इस फर्जी वाड़े में कई सरकारी टीचर भी शामिल है और उस मामले को लेकर भी लगातार अब जाँच आगे बढ़ रही है इस बारे में जो पहले से मुकदमे जरज हैं अलड़ी बानने आयो की तरफ से उसमें जो डेटा हमारे को जो अब तक जो शेयर किया गया था उससे हमने मैच करके उसका देन करके और इनकी एक सेपरेटली फिर एफ आई आर जो है दरज की यह कैंडिडेट्स हैं जो डाउटफुल कैंडिडेट्स हैं जी इनको जांच में शामिल करके और पुस्तास की जाएगी और नेमानुसारा अगे कारवाई करें तो किन किन जिलों से ऐसा यह लोग सभी जिस्टों करें देखिए यह तो अनेक जिलों से सम्मन्दीत व्यक्ति हैं उसने कई बातें बताई हैं उसको और वेरिफाई कर रहे हैं इसमें वो उसका एक यह इंडिकेशन था कि एक सरकारी करमचारी वे हैं जो केंडिडेट्स की जगर अनुचित रूप से बैठकर रहे इटन एक्जाम में शामिल होते हैं हर्याना करमचारी चैन आयोगद्वारा डर्ज करवाएगी FIR में अभी आगे और भी कई लोगों की गर्फतारी हो सकती है अब देखना ये होगा कि पॉलिस कॉंस्टेवल भरती मामले में फर्जी केंडिडेटों के साथ साथ कौन से बड़े चेरे हैं जो सरकारी विभाग में कारे रहते हुए इस फर्जी वाड़े में शामिल हैं पंजाब के से टीवी के लिए पंचकुला सी बियोरो रिपोर्ट सेक्टर उननीस थाना खशेतर में एक व्यक्ती शिकायत लेकर गया हाला कि ये शिकायत तो बहुत ही मामूली थी लेकिन उसके लिए रोजी रोटी का सवाल था मामला था उसकी रेड़ी चोरी हो जाने का थाना प्रभादी मिन्नी भार्दवाश को उन्होंने जाकर शिकायत दी और उन्होंने उसकी जरूरत को देखते वे तुरंत एक टीम कठित की और मातर दो घंटे में ही उसकरीब की रेड़ी खोश निकाली जिसके बाद रेड़ी चाल कासा परसंद दिखा और पुलिस की तारीफों के पुल बांगता दिखा चंडीगर्ड सेक्टर उन्ही स्थाना पुलिस ने चोरी के मामले में मैज दो घंटे में सुलजा आरूपी को गिरफतार करने में सफलता हासिल की है दसल मामला एक रेड़ी की चोरी का है कहने को तो ये एक छोटी सी घटना है लेकिन रेड़ी चालक के लिए ये एक बड़ी बात थी क्योंकि इससे तो उसका गुजर बसर होता था और रेड़ी चोरी होने से तो उस पर मानों मुसीबतों का पहार तूट गया हो ऐसे में परिशान रेडी चालग अपनी फर्याद लेकर सेक्टर 19 थाना प्रभारी मेनी भार्दवाज के पास पहुचा और शिकाय दी जिसके बाद मामले में तुरंत कारवाई करते हुए थाना प्रभारी ने एक टीम गठित की जिसमें शामिल एसाई अशोक कुमार, एसाई प्रेम कुमार, कॉस्टेवल संजे मौर, कॉस्टेवल संजीत ने महज दो घंटे में ही चोरी की वारदात को सुलजाते हुई आरोपी को पकट कर सलाकों की पीछे भीज दिया उससे चोरी की गई रेडी और साइकिल भी बरामद हुई है उनिस स्थाने में एक मामला आया है चोरी का, क्या मामला था और किसकी गिरिफतारी हुई है कल हमारे पास एक कंप्लेनेंट आया था चार बजे के क्रीब, कि उसकी उसने रेडी गया है जिससे पूछने पर एक साइकल भी उससे बरामद हुई है तो चोर को हमने आज पेश करके जुडिशल पेश दिया है चोर की पहचान किस रूप में हुई है कहां कर रहने वाला क्या नाम है वर वैकला साइड का है, यहां कभी 25 में चला जाता है जाकि मार्किट में सो जाता है बस ऐसा हिए उसका काम चोरी करना और बस चोरी करके अपना पेट पॉलना यह काम रहुत है और प्या नाम क्या है? जंगली ही और कोई पहले को इस पर मामने वगरा दाल कोई से अशा सामने आ हैं ने हमारी पूष्ताश के दुराने ऐसा कुछ आया नहीं है लगफ़ कितने गंटे में इस मामने को सुल्जा लिया है उनिस्ताना की परिस इसको दो घंटे के दो तो अगर बात करें उन्ने साने की साइटी जो बनाई गई है तो इसमें कौन-कौन शामिल है पतादे कि ट्वाइस सिटी में आए दिन वान शोरी के मामले सामने आते रहते हैं ऐसी में जुरुत है किसी तरह से ने मामलों में भी पोलिस तुरंत कारवाई करें ताकि बढ़ते अपरादे घटनाओं पर लगाम लगाए जा सकें पज़ाब के सिटीवी के लिए चन्डीगर से उल्दीप कुमार की रिपोर्ट चन्डीगर नगर निगम में नॉमिनेटिड पास्टो का वोटिंग का अधिकार मिलेगा या नहीं इसे लेकर सुपरीम कोट में मामला विचारा दिन है जहां वीड़वार को सुनवाई होनी थी लेकिन सुनवाई फेटल गई बताया जा रहा है कि पशाशन के वकीन ने वहां कहा कि वे हाल ही में करोना से ठीक हुए है इसलिए वह अभी इस मामले की पैर भी नहीं कर सकते जिस कारण उन्हें डेट मिलनी चाहिए सुप्रीम कोट ने उनकी ये धलील स्विकार करते वे इस मामले की अगली तारिक मकावर कर दी है जिसे की बहुत जल्द जारी कर दिया जाएगा पंजाब विश्विद्याले चेंडिगर्ड की परेवन विभाग में परफेसर डाक्टर सुमन मोर का चेन नेशनल आवार्ड के लिए हुआ है इस समद में डिपार्टमेंट आफ साइंस और टेक्नलोजी मनिस्ट्री आफ साइंस और टेक्नलोजी भारसरकार की और से विजेताओं की घोशना कर दी गई है जिसमें परफेसर सुमन मोर का नाम भी शामिल है डाक्टर सुमन को यह पुसकार साइंस और टेक्नलोजी कम्मुनिकेशन के क्षेतर में अलुएखनिया योगतान के लिए दिया गया है आपको बता दें कि डाक्टर सुमन मोर पिछले 21 वर्ष्टों से परेवरन के लिए काम कर रही है वीवार को एक बार फिर पूरवचे तावनी के बाद मौसम ने करवट ली और मैदानी अलाकों में सुभा से ही बारिश का महौल बना रहा देर शाम तक भी बुंदाबादी जारी थी वहीं पहारी क्षेत्रों में बर्फ का महौल बना हुआ है और उमीद है कि शुकरवार को पहारी इलाकों में बर्फबारी हो सकती है जड़े बात करें ट्राइसिटी की तो ट्राइसिटी में गुजरे 24 घंटों में 3.1 मिली मिटर बारिश रिकॉर्ड की गई और तापमान में भी काफी गिराब देखने को मिली है ट्राइसिटी में वीर बार को अधिकतम तापमान लुड़क कर 14.5 डिगरी सेंसेस तक पहुँच गया वही नियूनतम तापमान में बर्फटरी हुई है और रात का तापमान 11.94 डिगरी सेंसेस रिकॉर्ड किया गया वही मौसम में नमी की अग्तमात्रा 95 फीजदी हो गई है आने वाले 24 गंटों में आनुमान है कि इसे तरह मौसम में बादल शाय रहेंगे रुक रुक कर बारिश होती रहेगी और शाम को हवाओं के पीच सर्दी और बड़ेगी और रात के तापमान में कुछ गिरावट आ सकती है चंडिगर परिशाशन ने करोना के दुरान पेश की गई गाइड लाइन में कुछ और ढील दी है जिसके बाद अब होटल, रेश्टोरेंट और रात को बाराए बज़ तक खुले रह सकते हैं साथी साथ अब इंडोर में एक सौ विक्ती और आउट डोर में दो सो विक्ती किसे भी समारों या कारेकरम में हिस्सा ले सकते हैं वहीं रात को साड़े बारा बज़े से सुबा पांच बज़े तक गैर ज़रूरी कामकाजों के लिए वहनों का सड़क पर दोड़ना बन रहेगा बैंकों में, सरकारी कार्यालों में और नीजी बैंकों में भी अब सौ फिज़ी करमचारी को आने की चूट के दी गई है बशर्ते की करमचारी को कोविट की दोनों डोज लगी होनी चाहिए यह अदेश हाजवार रूम की बैठक के बाद जारी किये गए है ट्राइसिटी अपडेट में अब तक के लिए बस इतना ही देश और विदेश की हर ख़बर और जानकारी के लिए आप बने रहें पंजाब के स्वी टीवी के साथ और हम फिर हाज़र होंगे ट्राइसिटी अपडेट लेकर तब तक के लिए रमेज शाना को पुरिटिंग के साथ दीजे जाज़त नमस्कार